हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? क्लास 9 के लिए हम लोग Inequalities In Triangle पढ़ रहे हैं, ठीक है। और अभी थ्योरम चल रहा है कि जब भी आप टॉपिक शुरू करो तो थ्योरम पहले पढ़ लो, ये मेरा मानना है। तो थ्योरम फर्स्ट मैंने पढ़ा दिया है, अभी थ्योरम सेकंड पढ़ रहे हैं। Inequality में छः, पाँच या छः थ्योरम है, तो वो छः का छः थ्योरम आप डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, एक जगह मिल जाएगा, सारा थ्योरम आप देख लेना। फर्स्ट टाइम चैनल को देख लो, सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, because this is the dedicated channel for class 9, ठीक है। क्लास 9 के लिए स्पेशली आपके लिए डेडिकेट किया है चैनल को, सारे के सारे कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है। थ्योरम नंबर 2 क्या कहता है, पढ़ते हैं, समझते हैं और सॉल्व करते हैं। देखो भाई, in any triangle prove that the side opposite to the greater angle is longer, ठीक है। अभी सेंटेंस क्या कह रहा है, देखो बात, साउंड जा रहा है आपको साफ साफ, ठीक। कह रहा है कि इन एनी triangle, किसी भी triangle में, prove that side opposite to the greater angle, जो एंगल बड़ा है उसके अपोजिट साइड बड़े होते हैं। जैसे ये एक triangle है, इसका मैं नाम दे देता हूं ए बी सी, ये एक triangle है ए बी सी। इसमें कह रहा है कि जो एंगल देख, देख लो ना, जो एंगल बड़ा है उसका, उसके सामने का साइड बड़ा होगा। तो मैं मान लेता हूं कि एंगल ए बड़ा है, हम्म, एंगल ए बड़ा है और एंगल बी छोटा है, ये बात मैं मान लेता हूं। तो गिवन में लिखो, गिवन में क्या लिखोगे, in triangle A B C, A B C में एंगल ए को मैंने बड़ा मान लिया और एंगल बी को मैंने छोटा मान लिया। मानना ही है, प्रूफ ही करना था तो मैंने मान लिया कि एंगल ए बड़ा है, एंगल ए छोटा है। तो अगर क्या बात ये आ गई कि ए बड़ा है और बी छोटा है, तो प्रूफ क्या करना है आपको कि जो बड़ा एंगल है उसके सामने का साइड बड़ा होगा। तो टू प्रूव, आपको प्रूफ करना है कि ए के सामने का साइड, तो एंगल ए के सामने का साइड कौन सा होगा, बी सी होगा, बी सी बड़ा होगा। एंगल बी के सामने का साइड, बी के सामने में ए सी आ रहा है, तो ए सी से ये चीज आपको प्रूफ करना है, ठीक है। अभी देखो एक ही चीज जिसका जस्ट उल्टा पूछ रहा हो, जो थ्योरम हमारा फर्स्ट था, थ्योरम फर्स्ट में कह रहा था कि जो साइड बड़ा है उसका अपोजिट एंगल बड़ा होगा। अभी जो थ्योरम फर्स्ट था, एक बार देख लो आप, एक बार देख लो, अभी जस्ट मैंने प्रूफ किया है। If the sides, if two sides of a triangle are unequal, prove that the side, sorry, angle opposite to longer side is greater. मतलब जो लॉन्गर साइड के अपोजिट में एंगल आता है वो बड़ा होता है। और यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे आपसे कह रहा है कि जो ग्रेटर एंगल है उसके सामने का साइड लॉन्गर होता है। तो ये एकदम से उल्टा है। ऐसे, अ, थ्योरम्स को हम लोग कंट्राडिक्शन से प्रूफ करते हैं। किससे प्रूफ करते हैं? कंट्राडिक्शन, ठीक है। कंट्राडिक्शन में क्या होता है कि हम अपने मन से कुछ कुछ मान लेते हैं जो गलत साबित हो जाता है। बात समझ पा रहे हो? तो अभी मेरे को प्रूफ क्या करना है, मेरे को प्रूफ करना है कि बीसी एसी से बड़ा है। मैं कहूंगा for BC and AC, for BC and AC, BC और एसी के लिए we have three cases, we have three cases.
We have case one. हमारे पास केस वन में क्या होगा, मैं मा-, चूंकि प्रूफ क्या करना है कि बी सी ए सी से बड़ा है, लेकिन मेरे को ये पता नहीं है कि बड़ा एक छोटा है, मेरे को तो प्रूफ करना है, लेकिन मेरे को अभी तो पता नहीं है। तो मैं मान लेता हूँ चलो तीन केस हो सकता है, बी सी और ए सी में तीन केस हो सकता है कि या तो बी सी ए सी से बड़ा हो जाए, हो सकता है बी सी ए सी से बड़ा हो जाए। केस टू हो सकता है, केस टू हो सकता है कि बी सी ए सी के बराबर हो जाए, और केस थ्री हो सकता है कि B C, B C A C से छोटा हो जाए। अब ये तीनों केस लेके मैं चलूंगा और मैं देखता हूं कि भाई एक्चुअली आपके पास एक चीज़ तो है, आपके पास में, आपके पास में एक चीज़ तो है, आपके पास में ये गिवन है कि एंगल ए एंगल बी से बड़ा है, ये आपके पास में गिवन है, ये गलत नहीं हो सकता है। इसके बारे में कंफ्यूजन था क्योंकि ये तो प्रूफ करना था, तो मैंने मान लिया कि हो सकता है कि ये सही में बी सी ए सी से बड़ा हो, या ये भी हो सकता है कि बी सी ए सी के बराबर हो, या ये भी हो सकता है कि छोटा हो उससे। तो इन तीनों केसेस को हम लेके चलते हैं, देखते हैं क्या ये चीज़ जो दिया हुआ है ये फुलफिल हो रहा है, क्योंकि जो दिया हुआ है वो तो फुलफिल होना चाहिए। तो चलते हैं, चलते हैं मतलब यही रहते हैं, चलना कहाँ भाई, चलना तो यही है। Now case one, case one में आप जाते हो तो क्या आपको देखने को मिलता है कि बीसी बड़ा है एसी से, और आप कहते हो अच्छा बीसी एसी से बड़ा है, अगर बीसी एसी से बड़ा है तो अपोजिट साइड भी बड़ा होगा, sorry opposite, sorry BC AC से बड़ा है तो अपोजिट एंगल भी बड़ा होगा। अभी जस्ट मैंने प्रूफ किया है कि साइड बड़ा है तो अपोजिट एंगल बड़ा होगा, तो बीसी अगर एसी से बड़ा है तो बीसी का अपोजिट एंगल ए और एसी का अपोजिट एंगल बी। भाई एसी तो बी, ए बी सी तो ए, यही तो होता है, तीन ही चीज़ है, दूसरा का अपोजिट तीसरा हो जाएगा, बी सी का अपोजिट ए, ए सी का अपोजिट बी। तो कमाल बात है, अगर मैंने बी सी को ए सी के बराबर लिया तो हमारा ये चीज़ सेटिस्फाई हो रहा है। देखो ए बी से बड़ा होना चाहिए और यहाँ ए बी से बड़ा आ रहा है, ये कब आ रहा है, जब आपने केस वन में बी सी को ए सी से बड़ा लिया, ठीक है। तो ये इसको कंसिडर करने की बात है, ठीक है, ये कंसिडर करना। अब केस टू देखो, केस टू जब आप कहोगे कि बी सी ए सी के बराबर होगा, तो अगर बी सी ए सी के बराबर है तो अपोजिट एंगल भी बराबर होगा, तो बी सी का अपोजिट एंगल ए और ए सी का अपोजिट एंगल बी। लेकिन गौर से देखो मेरे भाई, आप कह रहे हो कि ए और बी बराबर होगा, कब, जब बी सी को ए सी के बराबर लेते हो, लेकिन यहाँ कह रहा है कि एंगल ए बड़ा है और बी छोटा है, ये बराबर नहीं हो सकता। तो अगर ये बराबर नहीं हो सकता मतलब बी सी ए सी के बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि अगर बी सी ए सी के बराबर है तो एंगल बी ए के बराबर होगा, जबकि आपका एंगल बी और ए छोटा बड़ा है। तो ये केस हमारा सही नहीं है, लिखेंगे it is not possible, it is not possible. मैंने कहा ये पॉसिबल ही नहीं है भाई कि बी सी ए सी के बराबर हो, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर ये बराबर होगा तो एंगल भी बराबर होगा, लेकिन आपका एंगल बराबर नहीं दिया हुआ है, जो दिया हुआ है उसको आप गलत नहीं कर सकते, जो आपने माना वो गलत हो सकता है। केस थर्ड में चलते हैं।
Case third, case third में जा रहे हो तो आपको क्या मिल रहा है भाई, आपको मिल रहा है कि बी सी ए सी से छोटा है। तो अगर बी सी ए सी से छोटा है तो हमने भी जस्ट प्रूफ किया था कि जो साइड छोटा है उसके सामने एक एंगल छोटा, जो साइड बड़ा है उसके सामने एक एंगल बड़ा। तो बी सी का अपोजिट एंगल कौन सा होगा, ए होगा, और ए सी का अपोजिट एंगल बी होगा। तो अगर आपने बी सी को ए सी से छोटा लिया उस कंडीशन में ए छोटा और बी बड़ा हो जाता है, जबकि यहाँ पे ए बड़ा और बी छोटा है, फिर से प्रॉब्लम हो गया। ये प्रॉब्लम क्यों हुआ? क्योंकि आपने गलत चीज मान लिया है भाई, बी सी को आपने छोटा कर दिया, बी सी को आपने छोटा कर दिया, तभी तो ये प्रॉब्लम हुआ है कि ए बड़ा और बी छोटा, सॉरी ए छोटा और बी बड़ा हो गया, जबकि हमारा ए बड़ा था बी छोटा था, लेकिन यहाँ पे तो उल्टा आ रहा है। ये उल्टा इसलिए आ रहा है क्योंकि आपने गलत मान लिया है। बी सी ए सी से छो-, छोटा नहीं होगा, बी सी ए सी के बराबर भी नहीं होगा। तो जब बी सी ए सी से छोटा नहीं होगा, बी सी ए सी के बराबर नहीं होगा, तो यही हो सकता है। तो आप यहाँ पे लिख दो कि it is not possible, it is not possible, so only case one is consistent. जो हमने केस वन लिया है वही कंसिस्टेंट है, क्योंकि जब आपने केस वन लिया तो जो चीज़ यहाँ पे दिया हुआ था, गिवन था क्वेश्चन में, वही चीज़ यहाँ पे आया था। इसीलिए, इसीलिए आप कह दो केस वन में आपने क्या लिया था, बी सी ए सी से बड़ा है, बी सी ए सी से बड़ा है, हो गया प्रूफ, और कुछ नहीं करना था। बस हमने क्या किया, देख रहे हो, यही होता है कंट्राडिक्शन। कंट्राडिक्शन मैंने क्या बताया था कि अपने मन से आप कुछ मान लो और बाद में आप साबित कर दो कि जो मैंने माना है वो गलत है, इसका मतलब जो दिया हुआ है वही सही है। तो जो प्रूफ करना था ये बात सही था, इसको एडिशनली प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, बस हमने ये लेके प्रूफ कर दिखा दिया, हो गया, क्योंकि एक जानकारी तो थी मेरे पास में, समझ रहे हो। अब कोई बच्चा ये कहेगा सर Theorem 1 को आपने कंट्राडिक्शन से क्यों नहीं प्रूफ किया? बेटा कंट्रा-, कंट्राडिक्शन आप कब लगाते हो, जब आपको कुछ जानकारी होती है। तो Theorem 1 में तो कोई जानकारी नहीं थी, क्योंकि Theorem 1 से शुरुआत ही हो रही है, Theorem 1 से शुरुआत ही हो रही है। अभी Theorem 1 पढ़ने के बाद 2 पे आया तो जानकारी था, अच्छा Theorem 1 में मैंने ये पढ़ा था तो वो मैं यहाँ पे यूज कर सकता था, ये बात थी। बात क्लियर है? हाँ, आगे, अ, जो थ्योरम्स है, देखो ये, अ, 8 मिनट का वीडियो हो गया। आगे जो थ्योरम्स हैं, अभी Theorem 2 ही है। मैंने कितना, आपको कैसा लगा थ्योरम्स पढ़, ये पढ़ के कैसा लगा आपको? ठीक है, अच्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपका अपना ओपिनियन मेरे को चाहिए। सब्सक्राइब अच्छा लगा तो कर ही लेना भाई, अच्छा लगा ही होगा। आ, थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है inequality, लेकिन धीरे धीरे पढ़ोगे सब कुछ आसान लगने लगेगा। तो मेरे सपोर्ट के लिए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना, जितना हो सके आप चैनल को शेयर कर दो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आगे के थ्योरम्स के साथ, तब तक बाय, टेक केयर।